नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel T S tailor point. आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं 28 इंच चेस्ट वाले कटोरी ब्लाउज का कटिंग। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं 28 इंच चेस्ट वाले कटोरी ब्लाउज का कटिंग। आज का हमारा मेजरमेंट है, लंबाई है साढ़े ग्यारह, चेस्ट है अट्ठाईस, कमर है छब्बीस, शोल्डर है नौ इंच, आर्म होल है साढ़े पाँच इंच और सामने गला है छः इंच, पीछे गला है तीन इंच, कटोरी है पाँच इंच। तो इस मेजरमेंट के हिसाब से आज हम कटोरी ब्लाउज कटिंग करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लंबाई को मापते हैं। हमारा ब्लाउज का लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच, तो हम इसमें डेढ़ इंच प्लस करके यहाँ पर निशान लगा लेंगे। अब इसमें डेढ़ इंच प्लस क्यों कर रहे हैं मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। तो हमारा साढ़े ग्यारह का डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो हमारा हो गया तेरह इंच। यहाँ पर निशान लगा लेंगे दो और स्केल की सहायता से इसको मिला लेंगे। इसके बाद आते हैं शोल्डर पे। हमारा शोल्डर है नौ इंच, तो नौ का हाफ होता है साढ़े चार, तो साढ़े चार इंच पे हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे। यहाँ पर भी साढ़े चार इंच में निशान लगा लेंगे और यहाँ पर भी साढ़े चार इंच में निशान लगा लेंगे। जाएगा इस निशान को यहाँ से आगे ले जाएंगे और हमारा चेस्ट है अट्ठाईस इंच, तो अट्ठाईस का अट्ठाईस को फोर से डिवाइड करेंगे तो सात आएगा। तो हम यहाँ पर सात ना निशान लगा लेते हैं और सवा इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन। अब आ जाते हैं हमारा कमर पे। हमारा कमर है छब्बीस इंच, छब्बीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा साढ़े छः इंच। तो हम यहाँ पर साढ़े छः इंच माप लेते हैं और यहाँ पर एक इंच डाट के लिए और यहाँ पर सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन यहाँ पर हम ले लेते हैं ऐसे करके। अब आ जाते हैं हम बेल्ट। बेल्ट हमारा लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच, तो हम यहाँ पर रेडी करके साढ़े नौ इंच आना चाहिए। तो हम साढ़े नौ इंच ये हो गया रेडी करके और इसमें पौन इंच प्लस करके तो यहाँ पर हम लेंगे सवा दस इंच। अब इस निशान को सीधा ले जाएंगे।
अब आ जाते हैं गले की तरफ। यहाँ पर हम गला लेंगे पौने दो इंच और हमारा गले की गहराई है छः इंच। तो यहाँ पर हम ऐसे लेंगे और जहाँ पर छः इंच आएगा वहाँ पर ऐसे निशान लगा लेंगे और उसको आगे बढ़ा लेंगे। यहाँ पर जैसे गले को पौने दो इंच लिए हैं तो आप यदि डीप गला रखना चाहते हो तो यहाँ पर सवा दो या दो ले सकते हो। मैं यहाँ पर दो ले रहा हूँ। ऐसे करके दोनों निशान को मिला लेंगे और यहाँ पर हम सवा इंच ऊपर की तरफ डाउन करेंगे। यहाँ पर हम गले की तरफ पाव इंच डाउन करते हैं क्योंकि हमारा ये डीप गला है इसलिए पाव इंच डाउन करते हैं। और यहाँ पर ऐसे राउंड शेप दे देते हैं क्योंकि हमारा ये गोल गला है। अब आ जाते हैं कटोरी की तरफ। कटोरी हमारा है पाँच इंच। यहाँ पर हम पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे, यहाँ पर भी पाँच इंच पे, और इस निशान को ऐसे तिरछा टाइप का सीधी लकीर खींच लेंगे। अब आ जाते हैं कटोरी का सेंटर। कटोरी हमारा है पाँच इंच, तो पाँच का हाफ होता है ढाई इंच। ये हमारा कटोरी का सेंटर हो गया। यहाँ पर भी कर लेते हैं निशान। यहाँ पर ऊपर की तरफ पौन इंच पे एक निशान लगा लेते हैं और यहाँ पर ऊपर की तरफ पौन इंच ऊपर की तरफ डाउन कर लेंगे। और यहाँ पर जहाँ कटोरी का सेंटर पॉइंट से सीधी के मिला लेंगे। यहाँ पर आ जाते हैं आर्म होल की तरफ। हम यहाँ पर एक इंच ऐसे निशान लगा लेंगे यहाँ से यहाँ तक और इसको ऐसे राउंड कर लेंगे। यहाँ पर कटोरी को राउंड कर लेंगे। ये हमारा कटोरी राउंड हो गया। अब ये हमारा सामने पल्ला का ड्राइंग कंप्लीट हो गया। अब हम इसको कट करेंगे। चलिए कट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे करते हैं, उसके बाद शोल्डर को करेंगे, उसके बाद आर्म होल को। ये हमारा हो गया सामने पल्ला। अब हम इसको, ये शोल्डर जो डाउन किए हैं पाव इंच, उसको भी कट कर लेते हैं। अब हम गले को कट करेंगे।
अब हम बेल्ट को अलग करेंगे। अब हम कटोरी को भी अलग कर लेते हैं। ये हमारा सामने का पल्ला हो गया, ये हमारा कटोरी हो गया। इसको कटोरी अभी पूरा नहीं हुआ है, इसको हम एक्स्ट्रा मार्जिन देके अभी और बढ़ाएंगे। ये हमारा हो गया बेल्ट। हम जो बेल्ट अभी काटे हैं लंबाई में डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर एक्स्ट्रा लिए हैं, ताकि हमारा जो बेल्ट है इसमें हम जब कपड़े में रखेंगे तो हमें कपड़े में एक्स्ट्रा मार्जिन लेके नहीं काटना पड़ेगा। इसी में इसको ऐसे ज्वाइंट करेंगे तो हमारा लंबाई यानी टोटल आ जाएगा। हमको इसको एक्स्ट्रा मार्जिन लेके कहीं से भी और बढ़ाना नहीं है, मात्र इस कटोरी में ही एक्स्ट्रा मार्जिन लेके हमें बढ़ाना है। अब इसके बाद आ जाते हैं पीछे पल्ला। हमारा लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच हमारा लंबाई है ब्लाउज का। तो हम, अब हम इसमें पीछे पल्ले में डेढ़ इंच नहीं बढ़ाएंगे, हम मात्र पौन इंच बढ़ाएंगे। अब पौन इंच क्यों बढ़ाएंगे उसको अभी आगे बताऊंगा मैं। यहाँ और पहले पौने बारह पे, ये सवा बारह, सॉरी सवा बारह पे निशान लगाएंगे। दो निशान लगा लेते हैं और दोनों निशान को ऐसे मिला लेंगे। हम शोल्डर रखे थे साढ़े चार इंच और गला रखे थे हम लोग पौने दो इंच और आर्म होल को हम यहाँ उतारे थे साढ़े चार इंच। यहाँ पर भी साढ़े चार इंच ले लेंगे। यहाँ भी इस निशान को मिला लेंगे। और हम सीना रखे थे सात इंच चेस्ट का और एक्स्ट्रा मार्जिन सवा इंच रखे थे। यहाँ पर साढ़े छः इंच कमर में रखे थे और एक इंच डाट के लिए और फिर सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखे थे। दोनों निशान को मिला लेंगे। अब हमारा पीछे का जो गला है वो हमारा मैंने बताया था तीन इंच। तो मैंने किस टाइप का बताया था मैं आपको बता रहा हूँ। ये हमारा ब्लाउज है तो मैं कैसा नाप लेता हूँ आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया है ब्लाउज का नाप लेना, उसमें देख लीजिए आप लोग मैं कैसे नाप लेता हूँ। जैसे हमारा लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच, तो साढ़े ग्यारह यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर यहाँ पर पौने आठ इंच पीछे गला का ही कर रहा है, लेकिन मैं कैसे न माप लेता हूँ, मैं ऐसे यहाँ से इंची टेप को रखता हूँ, यहाँ पर कितना आ रहा है वो रखता हूँ। जैसे इस ब्लाउज में साढ़े तीन आ रहा है तो मैं साढ़े तीन कैसे मापूँगा ये आपको दिखा रहा हूँ। यानी इस ब्लाउज़ के हिसाब से साढ़े तीन है, लेकिन हमारा जो ब्लाउज नापा था साढ़े ग्यारह इंच में तो हम नापे थे तीन इंच। तो तीन इंच को कैसे रखेंगे हम लोग, ये हमारा तीन इंच हो गया। अब इसमें आधा इंच ऐड कर देंगे और यहाँ पर निशान लगा लेंगे। मतलब इस तरफ से गहराई नापो नौ इंच दस इंच, या इस तरफ से, एक ही मतलब होता है। यहाँ पर हम इसको सीधा कर लेंगे, आगे ले जाएंगे लकीर को। और यहाँ पर जैसे हम लोग गले को पौने दो इंच लिए हैं तो हम यहाँ पर यदि डीप गला है तो तीन इंच तक ले सकते हैं इसको, तीन इंच ढाई इंच जैसे भी आप रखना चाहो अपने हिसाब से रख सकते हो, या कस्टमर के हिसाब से जैसा भी कस्टमर बोल रहे हैं उस हिसाब उस हिसाब से आप रख सकते हैं। अब ये दोनों लकीर को हम मिला लेंगे और यहाँ पर ऐसे राउंड शेप दे देंगे। यहाँ पर हम लोग यहाँ पर एक इंच रखे थे तो पीछे पल्ले को हम डेढ़ इंच रखेंगे और यहाँ पर ऐसे राउंड दे देंगे। अब हम लेते हैं पीछे पल्ला में डाट के लिए, तो हमारा डाट यहाँ पर आ जाएगा हाफ इंच ऐसे करके, और ऊपर की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा सवा तीन इंच यहाँ पर ऐसे। ये हमारा पीछे पल्ला का डाट हो गया। अब ये हमारा पीछे पल्ला कंप्लीट हो गया। अब हम इसको कट करते हैं। सबसे पहले यहाँ से करेंगे, उसके बाद हम शोल्डर को करते हैं, उसके बाद आर्म होल को। अब हम गले को कट करते हैं। मैंने आप लोगों को एक चीज़ और नहीं बताया, इसमें पीछे पल्ला में हमने सामने पल्ला को यहाँ पर गले की तरफ पाव इंच डाउन किया था, तो पीछे पल्ले में भी हमको पाव इंच डाउन करना है गले की तरफ, और इसको ऐसे करके मिला लेना है और इसको भी कट कर लेना है। ये हमारा हो गया पीछे पल्ला कंप्लीट। अब हम ये जो कटोरी है हम लोग निकाले थे सामने पल्ला से, उसको मार्जिन लेके बढ़ाना है। ये हमारा सेंटर का पॉइंट है कटोरी का, तो हम यहाँ नीचे से सीधी लकीर ले लेते हैं और यहाँ पर डेढ़ इंच बढ़ा लेंगे। आप चाहो तो सवा इंच भी कर सकते हो या पौने दो भी कर सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर डेढ़ इंच ले रहे हैं। और इस तरफ सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। यहाँ पर भी वैसे ही करना है, सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा और इसको राउंड शेप देते हुए हम जो सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिए हैं उसमें ला के इसको मिलाना है। यहाँ पर भी हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है और गले को ऐसे राउंड करते हुए जैसा हम गला पहले काटे थे उसी हिसाब से हमको यहाँ पर करना है। यहाँ पर हम लोग इसको मिला लेंगे। ये हमारा यहाँ से आया था सवा इंच, यहाँ पर इसको ऐसे मिला लेंगे, यहाँ पर भी इसको ऐसे मिला लेंगे। अब इसको हमको हटा लेना है, हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन पूरा हो गया। अब हम इसको कटोरी ज्वाइंट के लिए कट करेंगे। यहाँ पर हम ले लेंगे, हमारा कटोरी है पाँच इंच तो ढाई ढाई होता है पाँच, लेकिन हमें एक्स्ट्रा मार्जिन तीन सूत लेना है क्योंकि इधर हमारा यहाँ पर ज्वाइंट होगा। तो हम लोग को एक्स्ट्रा मार्जिन तीन तीन सूत के साथ यहाँ पर निशान लगा लेंगे। यहाँ पर भी एक्स्ट्रा मार्जिन तीन सूत के साथ निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर अब इंची टेप को रखेंगे ऐसे, यहाँ पर कितना इंच आ रहा है उसको देखना है। हमारा यहाँ आ रहा है यहाँ साढ़े सात, तो हमको यहाँ पर ऐसे रखना है, टेप को उंगली से पकड़ना है और ऐसे राउंड करते हुए यहाँ पर जहाँ पर हम निशान लगाए हैं वहाँ पर हमारा ये है साढ़े सात इंच, तो हम यहाँ पर भी साढ़े सात इंच में ऐसे निशान लगा लेंगे और उसको फिर से ऐसे लकीर में यहाँ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक इसको मिला लेना है और इसको ऐसे राउंड करके ऐसे कर लेना है। अब हम इसको कट करेंगे। ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ कटोरी कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। यहाँ पर हम जो निशान लगाए हैं वहाँ पर कट का निशान लगा लेंगे।
और इस निशान से हम लोग पौन इंच एक्स्ट्रा लिए थे, हमारा जो आएगा यहाँ पर सवा दो इंच, नीचे तक सवा दो इंच हम सीधी ले लेते हैं और इसको यहाँ से ऐसे मिला लेंगे। ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ कटोरी कंप्लीट हो गया। अब हम इसको ऐसे करके यहाँ पर ये जो कट लगाए हैं दोनों निशान को ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पर सेंटर का निशान ले लेंगे और यहाँ पर जो हम सेंटर लगाए थे कटोरी का वो ऐसे मोड़ लेंगे यहाँ से। ये देखिए हमारा कटोरी कितना बेहतरीन है। ये हमारा कटोरी हो गया, ये सामने का पल्ला ऐसे ज्वाइंट होगा इसमें और ये हमारा हो गया बेल्ट। हमको बेल्ट को एक्स्ट्रा मार्जिन देके और बढ़ाना नहीं पड़ेगा क्योंकि हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा काटे थे। ये हमारा कंप्लीट हो गया 28 इंच चेस्ट वाले कटोरी ब्लाउज का कटिंग। ये हमारा पीछे पल्ला हो गया।